पराठे खाना तो सभी को पसंद है, पर बनाना सभी को अच्छा नहीं लगता है। और सुबह सुबह गरम गरम नरम नरम पराठे मिल जाए, वो भी palak ke paraathe, और साथ में बिना आटा गूथे बिना बेले, तो फिर तो मजा ही आ जाए। तो चलिए आज मैं आपके लिए नए तरीके से palak ke paraathe लेकर आई हूँ, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। फिर देर ना करते हुए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं।
यहाँ मैंने एक गड्डी ताज़ा पालक लिया है, इसको अच्छे से काट कर धो लेना है। दो से तीन वॉश तक इसको आपको धोना है, जिससे इसमें जो भी गंदगी है, जो भी मिट्टी है, वो सब निकल जाए। ये देखिए पालक के जो छोटे-छोटे डंठल है ना, इसको भी हमें यूज करना है, हटाना नहीं है। वैसे तो पराठे बनाने के लिए इसे उबालना पड़ता है, लेकिन आज मैं ये रेसिपी लेकर आई हूँ। इसमें पालक के पत्तों को बिल्कुल नहीं उबालना है। इसके अंदर जितने भी न्यूट्रिशन है इसके साथ हम इसे बनाएंगे। अब हम सभी पालक को मिक्सर जार में डालेंगे, पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। साथ में पाँच से छह हरी मिर्च, एक इंच अदरक का टुकड़ा और थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे। हरा धनिया डालने से इसमें खुशबू और स्वाद दोनों ही बढ़ जाएंगे। अब सभी चीज़ों को बढ़िया से पीसकर इसका पेस्ट बनाएंगे। और ये देखिए बिना पानी डाले पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। याद रखिएगा पेस्ट बिल्कुल बारीक होना चाहिए, इसमें कोई भी गांठें नहीं होनी चाहिए। अब इसे बाउल में डालेंगे। अगर आप चाहें तो आधा मैदा और आधा गेहूं का आटा भी ले सकते हैं या, या फिर सिर्फ मैदा या गेहूं से भी बना सकते हैं। डेढ़ कप गेहूं के आटे के साथ एक टेबल स्पून नमक, एक टीस्पून चीनी। चीनी डालने से बहुत ही बढ़िया कलर भी आता है और टेस्ट भी बहुत बढ़िया आता है। सभी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स करेंगे। अभी पानी नहीं डालेंगे, पहले सारी चीज़ों को पालक के साथ बढ़िया से मिक्स करेंगे। अब इसमें डालेंगे डेढ़ कप पानी। पानी को जार में डालेंगे ताकि पालक का पेस्ट जो जार में चिपका हुआ है वो भी वेस्ट ना हो। पानी को बाउल में डालेंगे और विस्कर से चलाते जाएंगे और गाढ़ा बैटर तैयार करेंगे। ये देखिए बैटर बढ़िया से मिल गया है, कोई भी गांठें नहीं है इसमें। इसी तरीके की कंसिस्टेंसी हमें चाहिए। हमें बैटर में कंसिस्टेंसी का ध्यान रखना है। अगर बैटर ज़्यादा पतला होगा तो पराठे जो है तवे पर चिपक जाएंगे और बैटर ज़्यादा गाढ़ा होगा तो पराठे जो है फूलेंगे नहीं। इसलिए आप देख सकते हैं कि बैटर हमें इसी कंसिस्टेंसी का चाहिए, ना ज़्यादा गाढ़ा ना ज़्यादा पतला। अब बैटर को 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। 10 मिनट के बाद हम इसके पराठे बनाएंगे। 10 मिनट हो गए हैं। पैन में डालेंगे थोड़ा सा तेल या घी और टिश्यू पेपर से सारे तेल या घी को रब करके पोंछ लेंगे, मतलब हल्का सा पैन को चिकना करना है। अब करछी से डेढ़ करछी बैटर डालेंगे और इसे बिना टच किए इस तरीके से पैन को हिलाएंगे, जिससे बैटर एक रोटी या पराठे की शेप ले ले। आप देख सकते हैं इसे एक साइड से अच्छे से सिकने देंगे। ये देखिए बैटर अपने आप ही फूलने लगा है। लो मीडियम फ्लेम पर इसे सेकेंगे। जब अच्छे से ऊपर का हिस्सा ड्राई हो जाएगा ना, तब इसे पलटेंगे और हल्का हल्का तेल लगाकर सेकेंगे। इस बात का ध्यान रखिएगा, अगर बैटर हल्का सा भी गीला है तो इसे छेड़ना नहीं है, पहले इसे ड्राई होने देना है, उसके बाद ही इसे पलटना है। अब दोनों साइड से बढ़िया से सेकेंगे। ये देखिए पराठा फूलना शुरू हो गया है, पराठा बनकर तैयार हो गया है। इसी तरीके से मैं एक और पराठा आपको बनाकर दिखाती हूँ।
अभी तवा गरम है, पहले तवे को हल्का सा ठंडा करेंगे। इसके बाद हल्का सा तेल या घी डालकर बैटर को डालेंगे और गोल शेप का पराठा बनाकर लो मीडियम फ्लेम पर इसे सेकेंगे। जब ऊपर की परत ड्राई हो जाए तो इसे पलटकर तेल लगाकर बढ़िया से सेकेंगे। और ये देखिए सारे पराठे इसी तरीके से तैयार कर लिए हैं। फ्रेंड्स, इसे बनाना बहुत ही आसान है। अब सर्दियां आने वाली है, अब पालक के पराठों के लिए आपको आटा गूंथने की जरूरत नहीं है और मिनटों में पराठे बनकर भी तैयार हो जाएंगे। इसे आप अपने बच्चों के टिफिन में भी दे सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी पराठे होते हैं। ये देखिए पराठे कितने नरम बने हैं, बिल्कुल एक मुट्ठी में आ जाएंगे और खोलेंगे तो ना तो ये टूटेंगे और आराम से खुल भी जाएंगे। आप इसे रोल बनाकर भी बच्चों के टिफिन में दे सकते हैं। इसे आप चटनी, केचप, दही के साथ खा सकते हैं। आप भी इसे बनाकर ट्राई करें। वीडियो कैसी लगी मुझे ज़रूर बताएं। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।